दोस्तों, Saral baat में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं एक ऐसे कलाकार से जिनके बिना बॉलीवुड अधूरा है और बॉलीवुड के बगैर ये अधूरे हैं, और इनका नाम है
मैं जो बोलता हूँ वो मैं करता हूँ, जो मैं नहीं बोलता हूँ डेफिनेटली करता हूँ।
अक्षय कुमार। नहीं है, ये है
ए, ए सेनोरिटा, बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती है।
शाहरुख खान। ये भी नहीं है, ये है
माँ का, बाप का, दादा का, सबका बदला लेगा तेरा फैजल।
नवाजुद्दीन सिद्दीकी। ये तो बिल्कुल नहीं है। आइए मिलवाते हैं आपको।
मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा, पिछली बार गया था कुत्तों ने काट लिया था। आओ, मैं छोटा सा प्यारा सा नन्ना सा बच्चा, आओ जब भी आऊंगा बोल के जाऊंगा। नाम VIP, पूरा नाम विजय ईश्वरलाल पवार, उम्र अड़तीस, कमर भी सेम हाई। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं comedian actor V I P.
Welcome sir, welcome to our show Saral Baat. Sir, आपसे सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी कि Comedian बनने की प्रेरणा आपको कहाँ से मिली?
बिल्कुल, Comedian बनने की प्रेरणा मुझे एनिमल्स से मिली है, एनिमल जानवरों से। जानवरों से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। जब मैं छोटा था, मैं मेरी माँ के गांव निमराना राजस्थान में, तो अक्सर मैं एनिमल्स के साथ ही मैं खेला हूँ, बकरी के साथ, कुत्तों के साथ। और गांव में देखिए एक माहौल होता है, जब आप उठते हो तो मोर की आवाज़ ये सब सुनाई देती है, तो मैं उनको फॉलो करता था, मोर को, बकरी को, इनसे बातें करता था मैं। ऐसा लगता है कि कभी कभी लगता है कि ये लोग मेरी बातें समझते हैं। और कब मैं उनसे बातें करते करते मुझे पता नहीं चला कि मैं इनकी आवाज़ कब सीख गया। फिर बाद में स्कूल का दौर आया, स्कूल में एक एक टैलेंट तो आ गया था सीखने का, मतलब मिमिक्री करने का। स्कूल में टीचर्स, सर लोगों की आवाज़ें करना, उनका एक नेजल था, मतलब नाक से बोलते थे हमारे जो सर थे, मौर्य सर, उनका एक पैटर्न डायलॉग था, अरे गधे कहीं के हैं, सारे बच्चे रेसेस में मस्ती करते। तो सडनली मैंने देखा, मुझे मुझे मस्ती सूझी कि मैं एक, एक काम करता हूँ, डोर के पीछे छुप के मैंने सर की आवाज़ निकाली, अरे गधे कहीं के, सारे बच्चे शांत हो गए। तो तब से मुझे ऐसा लगा कि यार मैं कुछ भी कर सकता हूँ, मतलब सर की आवाज़ निकाल कर मैंने सारे स्टूडेंट को शांत कर दिया, मतलब ऊपर वाले ने कुछ तो टैलेंट दिया मुझे।
आपके पास World's Fastest Mimicry Artist का रिकॉर्ड है, तो आप बता सकते हैं कि ये World's Fastest mimicry actually होता क्या है?
बिल्कुल, मुझे खिताब मिला, वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में मेरा नाम आया, वर्ल्ड फास्टेस्ट Mimicry artist. अगर आप कहीं भी सर्च करते हो, आप मेरा नाम मत डालिए, आप खाली सर्च करते हो कि वर्ल्ड फास्टेस्ट Mimicry artist, तो मेरा वीडियो आ जाता है। लोगों को बताना चाहूँगा कि हिंदुस्तान का पहला एक शख्स हूँ कि आप जैसे आप कोई भी नाम जहन में डाल लीजिए, कोई भी एक्टर के नाम, वैसे डेढ़ सौ के ऊपर वॉइस है, कोई भी नाम जहन में डाल लीजिए, आप वहाँ से एक एक नाम पढ़िए, आप जितना स्पीड नाम पढ़ेंगे उतना स्पीड वॉइस चेंज करूँगा। अगर आप स्लो हो जाती तो मैं भी स्लो हो जाऊँगा। तो बिल्कुल <clears throat> आपके दर्शकों के लिए बिल्कुल बात, शो का नाम Saral baat है, लेकिन बहुत कठिनाई से गुजरना पड़ता है यहाँ के क्वेश्चन से।
तो एक नमूना पेश करें?
<laughs> तो ओके,
ठीक है। असरानी,
अटेंशन, <laughs> माँ कसम, माँ से पचास पचास कोस दूर सबसे पहले खबर।
अमजद खान, केशव मुखर्जी,
अरे अरे माँ कसम Saral baat रे।
अजित सेन,
हाँ सरल बात नहीं, कठिन बात है।
सलमान खान,
कमाल करती है यार, आए और देखिए कितना।
परेश रावल,
अरे देवा सरल बात सौ लीटर बाबा टेल चले न करे बाबा बोले बोले देव सज्जन भाई सरल की बात ये जो है बस सरल बात है कि एक एक का खून पी जाऊंगा माँ कसम जब तक धर्म की बात।
अमिताभ बच्चन, धर्मेंद्र, जितेंद्र,
अरे यार मैंने तुम्हें पहले कहा था प्यार का तुम और समझा से तारीख पे तारीख तारीख आता है और ये कर अब चलेगा आग कहते भुजेगा राग कहते दबंग और रावड़ी जिसके से हिट हुए मुझे सोनाक्षी का बाप कहते हैं।
सनी देओल, शत्रुघ्न सिन्हा।
हा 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 खामोश।
<laughs> बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
Thank you, thank you ma'am, thank
आप जो है एक्टर्स के अलावा क्या पॉलिटिशियंस की भी आवाज़ निकालते हैं?
you. Politicians मेरे अंदर है, अगर वो आपके चैनल के बारे में कहेंगे तो क्या कहेंगे? सबसे पहले अगर मोदी जी आ गए, मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मेरे देशवासियों, क्या आप सभी को रचना अग्निहोत्री का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? करना चाहिए भाइयों बहनों। धन्यवाद। संबित पात्रा, उनका अंदाज सभी को पता है, उनका स्टाइल है। सुनिए सुनिए सुनिए, देखिए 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 कैसे कैसे लोग हैं। नहीं नहीं देखिए ये सरल बात है, आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा। नहीं नहीं कीजिए, पहले कीजिए, पहले कीजिए, अभी अभी कीजिए, नहीं नहीं आपको करना होगा। और लालू जी
है जो है रचना जी का जो है चैनल है, ओ बुड़बक, सबको ये जो सब्सक्राइब करना होगा, like कीजिएगा, share कीजिएगा।
और एक जैसे कि आपने कहा था कि मनमोहन सिंह की आवाज़ किसी ने सुनी नहीं, मैंने सुनी है, मैं निकालता हूँ। Ladies and gentleman, madam जी ने जो कहा है, इनका चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you madam ji.
<laughs> Thank you, बहुत अच्छा।
तो thank you thank you.
जिस तरह से आप आवाज़ें निकालते हैं, क्या इस तरीके से कुछ मुखौटे भी पहन करके कुछ करते हैं?
हाँ, मिमिक्री तो करता हूँ मैं, कुछ एक्टरों के चेहरे भी बनाता हूँ मैं।
ये हाथ हमें दे दे ठाकुर।
ले ले हरामखोर, लेकिन रोज सुबह सात बजे मेरी टट्टी धोने तू आएगा।
ये गोरे गाला तंदाना, ये रेशमी बाला तंदाना, ये सोलह साला तंदाना, है तेरे ख्याला तंदाना।
वो तो कीजिए निमने पहचाना नी V I P comedian. Corona की लॉजिक समझिए, ये होम मिनिस्टर आपसे हाथ जोड़ के कहता है अपने अपने होम में रहिए, जय हिंद। तो ये सब छोटी छोटी बातें हैं, हम लोग मस्ती करते हैं, मजाक करते हैं और ऐसी बातें कर कर लोगों के चेहरे पे हंसी आ जाती है, जैसे आपके आगे दर्शकों को आ रही है।
जी। जब आप एक साधारण विजय कुमार थे, वहाँ से आप एक VIP बने, तो ये जो सफ़र था, ज़रूर इसमें आपने कई सारे पापड़ बेले होंगे, स्ट्रगलिंग पीरियड रहा होगा, तो कोई ऐसा मोमेंट या कोई ऐसी बात जो आप शेयर करना चाहेंगे?
हाँ, यस, हम्म, बिल्कुल, यस यस, बिल्कुल। इतनी आसानी से नहीं मिला मुझे, उसके पीछे बड़ी मेहनत होती है। और वो मेहनत ये है कि एक समय ऐसा था कि जब हमारे पास कुछ जो हमारे ऑर्गेनाइज़र जो होते थे हमें बड़ा चीट करते थे हमारे साथ, हम शोज़ कराते थे, एंड में भाग जाते थे, पैसे नहीं देते थे। ऑर्केस्ट्रा में काम करना एक बहुत बड़ी बात होती थी उस ज़माने में कि ऑर्केस्ट्रा में काम करना, और, और ऑर्केस्ट्रा ज्वाइन करने के लिए मैंने क्या क्या नहीं किया। मेरे कुछ दोस्त थे, जब भी वो हमेशा बात करते थे, अरे आज फलानी जगह पे एक ऑर्केस्ट्रा था, फलाना ये सिंगर आया था, ये ये एक्टर आया था, तो मैं बोला यार इनको कैसे मिलूँ, कॉन्टैक्ट कैसे बढ़ाऊँ मैं। तो मैंने कैटरिंग ज्वाइन की, वेटर बन के मैं लोगों को पानी पिलाता था। मैं तो जिस जैसे कि हमारे ऑर्गेनाइजर जो होते थे, मुझे पता था ये मेन है, ऑर्केस्ट्रा का मेन है, उसकी खातिरदारी करता था, तो उसका पेट ठूस ठूस के भर देता था। फिर बाद में मौका मिलते ही मैं अपना टैलेंट दिखाता था, सर मेरे अंदर टैलेंट है, ज़रा देख लो ना। तो वो टैलेंट देखते थे, मैंने बोला ठीक है आपको बुलाएंगे, हालांकि बुलाया किसी ने नहीं अभी तक, लेकिन मैं एक मेरे लिए एक ऑडियंस होती थी, मैं उनको दिखाता था। मैं एक दौर तो ऐसा था जो मैं कभी नहीं भूलूंगा। मैं <clears throat> आ, मेरी माता का देहांत हो गया था और मैं ComedyCircus कर रहा था। उस समय आ, मुझे आज फ़ोन आया कि मम्मी का देहांत हुआ राजस्थान में। मैं जाके उनका क्रियाक्रम करके सेम डे वापस आया हूँ, नेक्स्ट डे मॉर्निंग शूटिंग कर रहा हूँ मैं। और मैंने किसी भी जजेस को नहीं बताया कि मेरी माँ का देहांत हो गया है, वरना वो सिंपत्ति हो जाती थी कि क्योंकि उस वो मेरा सबसे बेस्ट एपिसोड हुआ था मेरी लाइफ का।
हम्म।
उस समय ऐसा लगता था कि माँ कहीं ना कहीं मेरे साथ थी, सबसे बेस्ट एपिसोड हुआ है। मतलब वैसे अगर आप टीवी देखते हैं, हर आर्टिस्ट को चार या छः मिनट दिया जाता है, एक स्लॉट दिया जाता है, लेकिन उस समय मुझे सोलह मिनट मिले। सोलह मिनट मतलब वो भी कम पड़ गए। बाईस मिनट का एपिसोड किया था मैंने, लेकिन सोल लोग उन्होंने चैनल ने कट करके तो भी सोलह मिनट रखा कि क्या कट करे, सारा बेस्ट है, सब अच्छा है। और दो बार स्टैंडिंग विश मिली मुझे, दो एपिसोड होते थे एक दिन में, दोनों बार स्टैंडिंग विश मिली। उसके बाद मैंने जजेस को बताया कि मेरे साथ ये हो गया। मैं जब फुट फुट के रोने लगा नीचे, तब जाके जजेस को पता चला कि इनके साथ ये ट्रेजेडी हुई है।
हम्म। हम्म।
तो बहुत जगह से एक कलाकार को कई जगह से गुजरना पड़ता है, और ऐसे में मुझे मेरी वाइफ ने बहुत संभाला। तो अगर मेरी लाइफ में मेरी वाइफ नहीं होती तो शायद मैं इस मुकाम तक, यहाँ तक नहीं पहुँच पाता।
मिमिक्री सिखाई भी जा सकती है?
मैं मिमिक्री सिखा सकता हूँ मैं किसी को भी।
अभी शाहरुख खान की आवाज़ सीखनी हो तो आपको फ्रिज खोलना होगा। फ्रिज को खोल के सामने खड़े हो जाइए, जब आपको ठंड लगेगी तब बोलना शुरू कीजिए आप। जैसे मैं आपको ही सिखाता हूँ। मैं शुरुआत मैम से करते हैं। मैम को मैं शाहरुख खान की आवाज़ सिखा रहा हूँ। मैं पहले आप मेरे साथ एक डायलॉग बोलिए, शाहरुख खान जी का डायलॉग बोलिए मेरे साथ। बाबूजी ने कहा घर छोड़ दो,
बाबूजी ने कहा घर छोड़ दो,
माँ कहती है पारो छोड़ दो,
माँ कहती है पारो छोड़ दो,
पारो कहती है शराब छोड़ दो,
पारो कहती है शराब छोड़ दो,
I love you Kiran.
I love you Kiran.
अब ये आवाज़ सीखने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले फ्रिज खोलना है। फ्रिज खोला, आपको ठंड लग रही है, अब आप मेरे साथ बोलिए, ए!
<laughs>
नहीं बोलिए,
ए
बाबूजी ने कहा घर छोड़ दो। <laughs>
आप हमारे दर्शकों को कुछ मैसेज देना चाहेंगे?
आ, बिल्कुल, मैं आपके सभी दर्शकों को मैं एक मैसेज देना चाहता हूँ। दोस्तों, जिस तरह से कोरोना के केस बढ़ते जा रहे हैं, आप लोगों से हाथ जोड़ के विनती है, कम से कम घर से बाहर निकले, अगर काम हो तो ही निकले, वरना मास्क पहनिएगा और सारी बातें जो मास्क पहन के ज़रूर निकलिएगा, क्योंकि मास्क के भी, क्योंकि हमारा जो कोरोना जो है सीधा नाक से एंटर करता है और सीधा फेफड़ों में आ जाएगा, और फेफड़े में आने के बाद आप अशोक कुमार बन जाओगे, समझे? मैं कहता हूँ corona go go, corona go go go.
Super, I am sure आज हमारे दर्शकों को बहुत मज़ा आया होगा। अ, अगर आपको आज का ये शो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के मुंह में मुस्कुराहट लाइएगा और खुशी फैलाइएगा। आपका जितना धन्यवाद करें उतना कम है।
अरे नहीं,
आपने बहुत कीमती समय निकाल करके हमारे साथ अपना ये समय जो शेयर किया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
thank you ma'am. इनके चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ढेर सारा प्यार दीजिएगा, क्योंकि आपका प्यार आपके मोबाइल में है। टप करके दबाना है, ढेर सारा बढ़ाना है, क्योंकि जितना प्यार मिलेगा उतनी सारी चीज़ें यहाँ से और बाहर निकलेगी।
बिल्कुल,
बिल्कुल, और उम्मीद करता हूँ कि दोबारा हम लोग फिर आए।
ज़रूर ज़रूर ज़रूर।
Thank you so much.
Thank you.